जय हिंद दोस्तों, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। दोस्तों अगर आप Class11th में पढ़ते हो, ठीक है, अगर यदि आप Class11th के स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आज का ये जो वीडियो होने वाला है ये आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आज हम लोग NCERT का Class11th NCERT Maths का, ठीक है, NCERT, ठीक है, ये जो है इस बुक से हम लोग चैप्टर नंबर 1 को देखने वाले हैं, जिसका नाम है Sets, ठीक है, जिसका नाम क्या है, तो जिसका नाम है Sets, ठीक है, जिसे हम हिंदी से समुच्चय बोलेंगे, ठीक है। तो NCERT बुक से आज हम लोग इसका जो डिटेल में अध्ययन करेंगे। ये आज हमारा Introduction का पार्ट होगा, ये हमारा भूमिका का पार्ट होगा, मतलब यहाँ पर कंप्लीट चीज़ें हम जानेंगे ताकि आप 1.1 जो एक्सरसाइज होगा इसको आप इजीली बना सको, ठीक है। इसके लिए जितने भी कंसेप्ट आएंगे मैं आपको एक एक करके हर एक चीज़ ए टू जेड में आपको समझाऊंगा, तो इस वीडियो पर कंप्लीट बने रहना है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एक एक फंडा को डिटेल में समझते हैं। और दोस्तों ये जो आप लोग देख रहे हैं इतनी सुंदर से नोट्स आप लोग जिस प्रकार से देख रहा होगा, इसका पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा ये भी आपको अभी बताएंगे, तो इस चैनल पर बने रहना, इस वीडियो पर बने रहना, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप ध्यान से सुनिएगा, एक एक चीज़ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारा जो यहाँ पर फंडा होने वाला है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम सेट क्या होते हैं ये समझेंगे, ठीक है। ये जो सेट शब्द आया हुआ है, ठीक है, Sets ये क्या है, है ना, ये क्या है, इस पर हम थोड़ा सा विचार करते हैं, ठीक है। इसको समझने के लिए आपको बहुत अच्छी एंड बहुत ही आसान भाषा में बताने वाला हूँ। देखिए मैथ्स पढ़ने वाले जो है, मतलब जो मैथ्स पढ़ता है ना, मैं एक चीज़ आपको बता दूं, मैथ्स पढ़ने के लिए आपको ज़रूरत होता है, पहला चीज़ जो है आपको कंसेप्ट की ज़रूरत होता है, है ना, और उसके फॉर्मूलाज की ज़रूरत होती है, और आप लोग का रिवीजन ज़रूरत होती है, तब आप मैथ में बहुत अच्छा जो है स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो जो चीज़ मैं आप लोगों को बताऊँगा आज कंप्लीटली मैथ्स के फंडा को बताऊँगा कि कैसे मैथ्स में आप बहुत अच्छा मार्क्स गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग समझने वाले हैं Sets वाले चैप्टर को, ठीक है। तो देखिए अब हम बात करते हैं कि Sets जो है ये है क्या, है ना, इस पर हम विचार करते हैं कि Sets है क्या। तो देखिए Sets से यहाँ पर आप लोग परिभाषा भी देख सकते हो इधर, है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये सेट, ये set well defined collection of object, ये चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका मीनिंग क्या है सर, है ना, अगर आप लोग इधर परिभाषा रट लोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन इसका मीनिंग भी समझना जरूरी है। ये आप लोग का Sets का परिभाषा लिखा हुआ है कि ये set is a well defined collection of object. तो यहाँ पर जो वेल डिफाइंड आया हुआ है शब्द, यहाँ पर एक शब्द आज दिख रहा आप लोग होगा वेल डिफाइंड, ठीक है, वेल डिफाइंड ये वाला जो शब्द है इसका मीनिंग क्या है, इसका भी तो कोई मीनिंग है सर, है ना। तो इसका मीनिंग को समझते हैं कि वेल डिफाइंड का मतलब क्या है, ठीक है। तो वेल डिफाइंड क्या मतलब क्या है, आप देखिए यहाँ पर वेल डिफाइंड जो शब्द आया हुआ है इसका मीनिंग क्या है, इसका माने क्या है, इसको समझते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर वेल डिफाइंड का मतलब अगर हम एकदम आसान भाषा में बात करें तो ये वेल डिफाइंड का मतलब एकदम एकदम अच्छे तरीके समझिए। इसका हिंदी में हम इसे बोलते हैं सुपरिभाषित, ठीक है। तो सुपरिभाषित मतलब है क्या, देखिए जैसे मैं कहता हूँ कि एक सप्ताह में सात दिन होता है, ठीक है। एक सप्ताह में कितना दिन होता है, तो सेवन डेज होता है, ठीक है। तो एक सप्ताह में सेवन डेज होता है, ये आप भी क्या बोलोगे सेवन डेज होता है। अगर आप अदर कोई लोगों से, अदर पर्सन से पूछोगे वो भी बोलेगा ही, है ना। तो अगर आप किसी भी लोगों से पूछोगे तो उसका जवाब कितना आएगा, सेवन डेज आएगा, ठीक है। तो किसी भी चीज़ का अगर जवाब एक जैसा आए, ठीक है, और सभी का जवाब एक ही हो तो वो होता है वेल डिफाइंड। क्लियर हो गया कि जो सेवन डेज है ये आप भी बोलोगे एक सप्ताह में सेवन डेज होता है, है ना। कोई ऐसा तो नहीं बोलेगा ना कि एक सप्ताह में कितना दिन होता है, चौदह दिन होता है, ऐसा तो कोई नहीं बोलेगा, है ना, ये तो कोई नहीं बोलेगा, है ना। तो ये बात होता है Sets का, ठीक है। अब आपको फिर और हम चीज़ें उदाहरण देकर समझाते हैं कि Sets होता क्या है, ठीक है। आप देखिए एक एक करके आपको यहाँ पर समझ जाने की कोशिश हम करते हैं, है ना। तो एक एक करके इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं ताकि और बेहतर तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर जैसे कि हम उदाहरण ले लेते हैं कि the vowels in English letter, ठीक है। तो इसमें जो भी आपका कितना होता है ए ई आई ओ यू, ठीक है। तो ये आप भी वही बोलोगे, मैं भी वही बोलूँगा, तो ये आपका Sets हो जाएगा। और आप लोग का जैसे आप लोग का और भी है collection of all days in week, ठीक है। तो ये जैसे मैंने उदाहरण के माध्यम से बता दिया, ठीक है, संडे मंडे इस प्रकार से जो है सेवन डेज होता है, ठीक है, सात दिन होता है। तो ये सात दिन ही आप भी बोलोगे मैं भी बोलूँगा, तो ये आपके पास Sets हो जाएगा। उसके बाद odd natural number less than ten, तो यहाँ पर नेचुरल नंबर आपको बताना है लेस देन टेन, ठीक है। तो यहाँ पर जो नेचुरल नंबर होगा ऑड का, तो यहाँ पर क्या होगा, एक होगा, उसके बाद तीन होगा, उसके बाद पाँच होगा, उसके बाद सात होगा, उसके बाद नौ होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से लेस देन टेन बोला, इससे ज़्यादा तो हम जाएंगे नहीं। तो ये भी चीज़ आया, तो ये आप लोग भी बोलोगे मैं भी बोलूँगा, है ना। अगर दूसरे पर्सन से पूछोगे तो वो भी ऑड का जो है लेस देन टेन का ही आपका जो है सॉल्यूशन बताएगा, है ना। तो ये चीज़ भी क्या हो गया, ये चीज़ भी हम Sets में इंक्लूड कर देंगे। ये भी क्लियर हो गया। क्लियर हुआ कि नहीं आप लोग जल्दी से बताएं, है ना। फिर से आपको एकदम डिटेल में बताते हैं। जैसे आपको एक सप्ताह में मैंने सात दिन बोला कि एक सप्ताह में कितना दिन होता है, तो एक सप्ताह में बात करें तो एक सप्ताह में सेवन डेज होता है। कितना दिन, तो सेवन डेज होता है, है ना। ये चीज़ मैंने आपको बताया, ठीक है। ये जो चीज़ बताया तो ये चीज़ आप लोग का Sets कहलाएगा कि नहीं, तो जी हाँ सर Sets कहलाएगा। ये हमारा भी जवाब यही होगा, आपका भी जवाब यही होगा, और दूसरे पर्सन से पूछोगे, अदर पर्सन से पूछोगे तो उसका भी जवाब यही आएगा, है ना। तो ये हमारे क्या हो गया, Sets तो हो गया। अब दूसरा एग्जाम्पल पे आते हैं कि वॉवेल्स, ठीक है, इस पर हम सोल्यूशन करते हैं। तो इसमें जो भी आपका आएगा ए ई आई ओ यू, ये चीज़ आ जाएगा, है ना। तो ये जो चीज़ आया ये आप भी बोलोगे मैं भी बोलूँगा, अदर पर्सन से पूछोगे तो वो पांच ही वॉवेल बताएगा, ना कि सात आठ दस, ठीक है, ऐसा तो कोई नहीं बताएगा, है ना। तो ये चीज़ हमारे क्या हो गया, Sets हो गया। अब आप बात करेंगे कि कौन सेट नहीं होगा, है ना, इस पर भी विचार करेंगे कि कौन सेट नहीं होगा, तो इसको भी समझ लेते हैं कि कौन सेट नहीं होगा, है ना। तो सेट समझ में आया। और भी एग्जाम्पल यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, है ना। यहाँ पर जो भी चीज़ें यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर लिखा गया है, है ना।
ये चीज़ें तो आपको Sets क्लियर हो गया होगा मेरे आशा से, ठीक है। तो चलिए हम आगे डिटेल में कौन सेट नहीं होता इसको समझ लेते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा बच्चों, देखिए कौन सेट नहीं होता है, तो देखिए the collection of difficult topic in mathematics, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप पूछें कि आपसे आपका कौन सा मैथमेटिक्स में डिफिकल्ट लगता है, कौन सा चीज़, ठीक है, तो कोई बोलेगा हमें ट्रिगोनोमेट्री अच्छा नहीं लगता, ठीक है, ट्राइगोनोमेट्री जो है अच्छा नहीं लगता, ठीक है, ये बोलेगा। और अदर किसी चीज़ से पूछेंगे तो आपका सर कौन सा टॉपिक डिफिकल्ट लगता है, तो कोई बोलेगा कैलकुलस, है ना, कोई और बोलेगा, है ना, ये चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगता, और कोई बोलेगा कि ये चीज़ नहीं अच्छा लगता, है ना। तो ये जो चीज़ें हैं इसका जवाब सभी का अलग अलग आ रहा है, ठीक है। आप सेट में और सेट नहीं में अंतर को समझो, है ना। जैसे मैंने Sets बताया, सेट का डेफिनेशन बताया, सेट क्या होता है इस पर मैंने चर्चा किया, और कौन सेट नहीं होगा, ये ये जो आप लोग का एग्जाम्पल लिखा हुआ है ये हमारा सेट का एग्जाम्पल में नहीं जाएगा, समझ रहे हैं। ये जो एग्जाम्पल है ये सेट के एग्जाम्पल पे नहीं जाएगा, समझ रहे हैं, क्लियर हो गया होगा आपको, है ना। उसके बाद the collection of best actor, ठीक है। देखिए आपके अनुसार आपका एक्टर जो है अलग होगा, है ना, ये जो भी आप लोगों का एक्टर होगा आपका बेस्ट अलग होता है, है ना, आपका जो है बेस्ट में अलग कैटेगरी का आएगा, है ना, मेरा अलग कैटेगरी का आएगा, है ना, मेरे आपका अलग आएगा, मेरा अलग आएगा, है ना। और किसी पर्सन से पूछोगे उसका अलग आया, और किसी पर्सन से पूछोगे तो उसका भी अलग आएगा, है ना। तो सेम चेंज नहीं आ रहा है इसमें, है ना। ये जो एक्टर में भी नहीं आ रहा है तो ये भी आपका पास सेट नहीं होगा, ये भी आपके पास सेट नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पर एक शब्द देखिए लिखा हुआ है, क्या नीचे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि well defined collection should not change from person to person, ठीक है। ये चीज़ लिखा हुआ है, ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। ये मैंने जो भी चीज़ें बताया यहाँ पर कंप्लीट चीज़ें एकदम मैंने अच्छे तरीके से बताया, और आगे बताऊंगा कि इसका पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा। ये जो हैंड रिटन नोट्स आप लोग देख रहे हैं, ये जो नोट्स है इसको अगर प्राप्त करना चाहते हैं फ्री में तो किस प्रकार से प्राप्त करोगे ये भी बताऊंगा, है ना। तो आगे आपको NCERT का कंप्लीट जो सोल्यूशन होगा ये भी प्रोवाइड करा दूंगा, टेंशन नहीं लो और अपना तैयारी को बेस्ट तरीके से करो, है ना। तो आगे आप लोग को और एक बार रिवीजन करा देंगे अंतिम में। अभी चलिए हम आगे समझते हैं, सेट समझ में आ गया तो अभी तक एक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर देना, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, ऐसे ही आप लोग की पढ़ाई होने वाला है अब, ठीक है, लगातार वही में अब आपको क्लासेस मिलेंगे। तो चलिए हम आगे समझते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम लोग क्या समझने वाले हैं दोस्तों, यहाँ पर अभी हम लोग जो पढ़ने वाले हैं आप लोग ध्यान से सुनिए। देखिए यहाँ पर जो आप लोग का क्या पढ़ेंगे, there are two methods, ठीक है, रिप्रेजेंटिंग ऑफ Sets, सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पर सेट के दो मेथड है, दो विधि है। तो दो विधि को हम लोग कंप्लीट डिटेल में एंड आसान तरीके से समझेंगे, बहुत ही आसान वे में मैं समझाने की कोशिश करूंगा। ये जो दो फॉर्म है इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा, ऐसा नहीं लगेगा कि समझ में नहीं आया। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो हम क्या पढ़ेंगे, यहाँ पर हम लोग टू मेथड्स पढ़ने वाले हैं, दो तरीका पढ़ने वाले हैं। किसको रिप्रेजेंट करने के लिए, सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए हम दो तरीका पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहला आता है Roster Form, जिसे हम लोग टेबुलर फॉर्म भी बोलते हैं, और दूसरा आता है Set Builder Form, ठीक है। इस चीज़ को भी याद रखिएगा। अभी हम जानेंगे कि जो Roster Form है, Roster Form क्या होता है और आपका जो Set Builder Form है ये क्या होता है, ठीक है। हम लोग बहुत ही डिटेल में चर्चा करेंगे, ऐसा नहीं लगेगा कि समझ में नहीं आया, है ना। मैं बहुत ही डीपली बताने की कोशिश करूंगा ताकि आपको एकदम समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके बात करते हैं कि ये जो Roster Form होता है ये क्या चीज़ है और आपका Set Builder Form है ये क्या चीज़ है। चलिए हम इसे भी डिटेल में समझ लेते हैं। दोस्तों आप देखिए, मैं आपको एग्जाम्पल दे करके बहुत अच्छे तरीके से और बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले हम लोग Roster Form जिसे या फिर हम जिसे बोलते हैं टेबुलर फॉर्म, इसको समझ लेते हैं। इसमें क्या होता है आखिर, जिसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, इसको किस प्रकार से फाइंड करोगे पता चल जाएगा, है ना। अगर आप लोग इस वीडियो को, मैं मेरा गारंटी है कि अगर आप लोग पूरा देख लेते हो, ठीक है, तो यकीन मानिए आप NCERT के 1.1 वाली जो प्रश्न वाली है आप इजीली फाइंड कर लोगे, कोई दिक्कत वाली बात होने वाला नहीं है, आप ध्यान से सुनोगे, ठीक है। तो Roster Form में होता क्या है, इसमें हम सबसे पहले नेम ऑफ सेट लिखते हैं। तो जैसे हम ए ले लेते हैं, बी ले लेते हैं, यहाँ पर आप कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। ये जो है मैंने ए लिखा है ना, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो। और ये जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है इसे आप लोगों को क्या करना है, एक शॉर्ट फॉर्म में लिख देना है, ठीक है। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, अभी टेंशन नहीं लो, है ना। उसके बाद जैसे हमने नेम ऑफ सेट लिखा, यहाँ पर बी लिख सकते हो, सी लिख सकते हो, डी, इस प्रकार से कई आप लिख सकते हो, ठीक है। A B C D F G कुछ भी ले सकते हो, ये मैं आपको बता दिया, ठीक है। उसके बाद आपको इस प्रकार से करली ब्रैकेट लगानी है, मैंने लगा दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए आप स्टेटमेंट को पढ़िए, यहाँ पर एग्जांपल में बोल रहा है कि the statement of the statement of vowels in English alphabet, ठीक है। यहाँ पर इंग्लिश अल्फाबेट के वावेल्स को लिखना है, तो इसको देखिए आपको क्या करना होगा, जो भी चीजें आपको क्या करना होगा लिखना होगा, ठीक है ना, एज इट इज आपको लिखना होगा किस प्रकार से। देखिए दोस्तों मैं आपको पूरा फंडा आपको बता देता हूँ सबसे पहले, ठीक है। देखिए ये जो आपका, आपका जो Roster Form है, ठीक है, अभी आपको फिर से आपको बता देते हैं, ध्यान से सुनिए। ये जो आपका Roster Form है इसमें होता क्या है, सबसे पहले नेम ऑफ सेट लिखते हैं। तो जैसे मैंने ए नेम ऑफ सेट लिख दिया, ठीक है। उसके बाद करली ब्रैकेट लगाते हैं, तो करली ब्रैकेट भी लगा दिया। और इसके अंदर जो भी चीज़ें होंगी इसके अंदर आपको एलिमेंट को लिख देनी है। जैसे यहाँ पर वावेल्स बोला है, इसके लिए ए, उसके बाद ई, उसके एक मिनट एक मिनट ये अच्छे तरीके से मैं लिख देता हूँ ताकि सभी इंक्लूड हो जाए। तो ए, उसके बाद ई आएगा, ए ई आई, एक मिनट, आई ओ यू, ठीक है। यहाँ पर समझ में आ गया क्या होने वाला है। तो यहाँ पर 5 आने वाला है, ए ई आई ओ यू, ठीक है। ये चीज़ मैंने यहाँ पर लिख दी, ठीक है। तो ये जो चीज़ लिखा, तो ये सबसे पहले ये वाला जो चीज़ है इसे हम क्या बोलते हैं, तो इसे हम बोलते हैं नेम ऑफ सेट, ठीक है। इसे हम बोलते हैं नेम ऑफ सेट, ठीक है, नेम ऑफ सेट, ये आप लोगों ने समझ ली। और इसके अंदर ये चीज़ जो लिखा हुआ है इसको बोलते हैं एलिमेंट, एलिमेंट बोलेंगे, है ना, या फिर हम किसे बोलेंगे, एलिमेंट बोल देंगे या फिर मेंबर बोल सकते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर मेंबर लिख सकते हैं। और ये जो है ना, इसे आपको करली ब्रैकेट से मतलब बंद करना होगा, इसके लिए यहाँ पर करली ब्रैकेट आपको लगा देनी है, ठीक है। तो ये होता है सेट को रिप्रेजेंट करने का Roster Form में लिखने का तरीका, समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम आगे और एक क्वेश्चन लेते हैं, उसको समझते हैं। और एक एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है कि even natural number less than ten. तो देखिए, तो सबसे पहले मैंने क्या बताया कि नेम ऑफ सेट लिखो, तो यहाँ पर नेम ऑफ सेट भी ले लेते हैं, है ना, इक्वल टू का साइन देते हैं, उसके बाद करली ब्रैकेट लगाते हैं, तो करली ब्रैकेट मैंने लगा दी, है ना। उसके बाद देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि even natural number less than ten, ठीक है, यहाँ पर लेस देन टेन से छोटा लेना है। तो यहाँ पर इवन नेचुरल नंबर की बात करें तो यहाँ पर आ जाएगा दो आ जाएगा, चार आ जाएगा, छः आ जाएगा, ठीक है, आठ आ जाएगा, है ना, मतलब सम संख्या, ठीक है, सम यहाँ पर प्राकृतिक संख्या। तो इस प्रकार से लेस देन टेन हो गया, नौ तो होगा नहीं, है ना। तो इसको हम क्या करेंगे, इस प्रकार से करली ब्रैकेट से बंद कर देंगे, है ना। तो यहाँ पर इसको मैंने लिखा क्या, ये हमारा सेट को लिखने का तरीका, रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल लेटर से, ठीक है। यहाँ पर आप लोग स्मॉल लेटर नहीं ले सकते, यहाँ पर आपको क्या लेना होगा, कैपिटल लेटर लेना होगा, ठीक है, कैपिटल लेटर लेना होगा, बस समझ गए। उसके बाद यहाँ पर करली ब्रैकेट से बंद कर देनी है और इस ब्रैकेट यहाँ पर करली ब्रैकेट के अंदर आपको एलिमेंट को लिख देना है, बस आपका ये जो चीज़ है वो बनकर तैयार हो जाएगा, ठीक है, ये बात समझ गए। और अगला प्रश्न अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ध्यान से सुनो, देखो बहुत ही आसान लगने लगेगा अगर आप लोग एक बार देख लोगे। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है एक बार ध्यान से पढ़ो तो दोस्तों, अगर आप लोग ध्यान से पढ़ोगे अच्छे तरीके से तो यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं कलर का सही, चलिए ये कलर सही है। यहाँ पर तीन नंबर एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कि the set of the set of all letter, ठीक है, the set of all letter in school, ठीक है। यहाँ पर आपको किस प्रकार, देखिए इसका उत्तर मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चलिए हम थोड़ा सा इधर करते हैं, ठीक है, इधर बनाते हैं, ठीक है। सबसे पहले नेम ऑफ सेट लिखना है, तो नेम ऑफ सेट मैंने सी लिखा, डी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद इसे कैपिटल लेटर में लिखना है, ये भी मैंने बताया। उसके बाद करली ब्रैकेट देनी है, करली ब्रैकेट दिया। ये स्कूल किन किन जो है अल्फ़ाबेट से बना है, तो यहाँ पर एस, उसके बाद कॉमा देना है, सी देना है, उसके बाद एच लिखना है, ठीक है, उसके बाद ओ लिखना है, उसके बाद एल लिखना है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग का फिर करली ब्रैकेट से बंद कर देनी है। तो आपके मन में एक सवाल जरूर उठ रहा होगा, सर कौन सा सवाल, तो सर हम यहाँ पर आप जो लिखे हैं यहाँ पर एस तो सही है, सी सही है, लेकिन यहाँ पर डबल ओ है, आप सिंगल ओ कह दिए। तो ध्यान से सुनिएगा, जब भी हम लोग Roster Form में लिखते हैं तो जो भी चीज़ होती है उसे हम रिपीट नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर दो बार रहेगा, तीन बार रहेगा, चार बार रहेगा, लेकिन उसे हम कितने बार लिखेंगे दोस्तों, तो उसे हम एक बार ही लिखेंगे। बात समझ गए, हम फिर से बताते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर नेम ऑफ सेट लिखना है सबसे पहले, तो नेम ऑफ सेट मैंने ये लिखा, क्लियर एकदम समझ में आना चाहिए। करली ब्रैकेट लगाना है, मैंने लगाया। तो यहाँ पर सबसे पहले एस है तो मैंने एस को लिखा, उसके बाद कॉमा दिया, फिर सी है, उसके बाद एच है, ठीक है। तो उसके बाद मैंने सी दिया, उसके बाद मैंने एच दे दिया, ठीक है। उसके बाद ओ है, डबल ओ, लेकिन हम सिंगल ओ देंगे, ठीक है। ये बात समझ रखिएगा, अगर दो गो रहेगा तो एक गो लिखेंगे। इस प्रकार के वन दशमलव वन में प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद एल देना है तो मैंने एल दे दिया, इस प्रकार से बंद कर दिया। तो ये चीज़ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है आंसर। तो आई होप कि Roster Form, जिसे हम लोग टेबुलर फॉर्म भी बोलते हैं, ये आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। मैंने बहुत ही आसान तरीके से, आसान भाषा में मैंने बताने की हमारी तरफ से पूरा मैंने कोशिश किया, ठीक है। तो दोस्तों क्या आपको समझ में आया, जरूर कमेंट करके बताइए। चलिए हम आगे और डिटेल में और सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स को एकदम अच्छे तरीके से समझ लेते हैं ताकि एक एक चीज़ क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए हम आगे Set Builder Form को देखते हैं। उसमें क्या होगा, उसमें भी आपको नेम ऑफ सेट देना है, ठीक है। जैसे मैंने ये दिया, ठीक है, उसका मैं थोड़ा सा फंडा बता रहा हूँ, ठीक है, सेट बिल्डर लिखने का। तो उसमें नेम ऑफ सेट देना है, है ना। उसके बाद करली ब्रैकेट लगा देनी है, उसमें वेरिएबल्स का यूज़ करना है, उसके बाद स्टेटमेंट लिखना है। समझ में नहीं आया, चलिए आपको आगे डिटेल में समझाते हैं। चलिए हम लोग अब समझ लेते हैं कि जो Set Builder Form है इसको आप लोग किस प्रकार से फाइंड करोगे। इसे हम लोग बहुत ही डिटेल में समझेंगे दोस्तों, है ना। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि समझ में नहीं आया। इसे हम बहुत ही हमारी तरफ से हम बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं और आगे हम इसको एक बार रिवीजन भी कर लेंगे ताकि आपको समझा मतलब समझने में और भी मतलब सुविधा हो जाए, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनिए, है ना। तो देखिए यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ है कि the set of vowels in English alphabet, इसको लिखने का सबसे पहले तरीका को समझिए। Set Builder Form होता क्या है इसको समझिए। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ध्यान से सुनिए। आपको सबसे पहले सेट का नाम लिखना होगा। जैसे मैंने सेट का नाम ए लिखा, ठीक है। उसके बाद करली ब्रैकेट्स लगानी है, है ना। तो सबसे पहले क्या करना है, नेम ऑफ सेट, वो भी कैपिटल लेटर में होना चाहिए, बात समझ गए। दो, दो, दो नंबर चीज। अब तीसरा चीज है, उसके आपको क्या करना होगा, करली ब्रैकेट्स का यूज करना होगा दोनों तरफ, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर आगे अब, अब जब लिख देंगे पूरा पूरी कर देंगे बंद, ठीक है। तब फिलहाल समझिए मैंने बंद किया, है ना। तो अब देखिए इसके अंदर आपको क्या करना होगा, इसके अंदर वेरिएबल्स, ठीक है, वेरिएबल्स का यूज करना है, बात समझिए। वेरि-, वेरिएबल्स का यूज आपको करना है, ठीक है। इसका मतलब सर समझ में नहीं आया, है ना। आप ध्यान से सुनिए, समझाने के लिए हम, है ना, है ना। यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर आप एक्स ले सकते हैं, वाई ले सकते हैं। एक्स यहाँ पर दो गो बिंदी, इसका मतलब होता है, इसका माने क्या होता है, इसका माने होता है सच दैट, ठीक है, S U C H, such that, आप लोग लिख लीजिए, ठीक है, सच दैट होता है, ठीक है। इसका माने क्या होता है, तो सच दैट होता है इसका माने, ठीक है। एक मिनट, इसको हम थोड़ा सा मिटा देते हैं, एक मिनट, है ना। इसका माने क्या होता है, ये जो दो गो बिंदी दिख रहा है आप लोगों को, इधर एक तो इधर एक तो, इसका मतलब होता है सच दैट, ठीक है।
और उसके बाद फिर से एक्स देना है। उसके बाद आपको स्टेटमेंट, यहाँ पर आपको क्या लिखना है, इसके जगह पर आपको स्टेटमेंट लिखना है, ठीक है। स्टेटमेंट आपको यहाँ पर डाल देनी है, है ना। अब देखिए आपको डिटेल में जब हम समझाएंगे तो और दिक्कत ही नहीं होगा। सबसे पहले सेट का नाम देना है। देखिए अगर आपका दिमाग थोड़ा सा कमज़ोर है तो एकदम देखिए आपके अंदर हर एक चीज़ एकदम शांत कमरे में बैठ जाइए और जो भी रिक्वायरमेंट है मैं आपको दे रहा हूँ। और अगर आपको किसी भी चीज़ पर डाउट है तो क्लियरली आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, आपको हेल्प करने के लिए हम जो है, है ही, है ना। अभी आप लोग इलेवेंथ की तैयारी करना होगा आप लोग, अभी मैं आपको कराऊंगा इलेवेंथ की तैयारी, आगे आपको ट्वेल्थ की भी तैयारी कराऊंगा। और जब आप लोग का इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की तैयारी कंप्लीट हो जाएंगी तो आप जेई है ना, इस प्रकार के एनडीए ये जो एग्जाम है आप क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। सो फिलहाल अभी आप लोग इधर समझिए, ठीक है। क्या करना होगा, सबसे पहले एकदम डिटेल में समझिए सर। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल लिखा हुआ है, अभी एग्जाम्पल को पढ़ेंगे नहीं, अभी ध्यान से सुनिए। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको नेम ऑफ सेट लिखना है, तो नेम ऑफ सेट मैंने ए लिखा, ठीक है। फिर मैंने इक्वल टू का साइन दिया, फिर आपको यहाँ पर करली ब्रैकेट्स लगानी है तो मैंने करली ब्रैकेट्स लगा दिया, यहाँ पर मैंने करली ब्रैकेट्स लगा दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, मतलब वेरिएबल्स का यूज करना होगा। तो जैसे मैंने एक्स लिखा और इधर मैंने दो गो बिंदी फिर एक्स दिया, ये जो दो गो बिंदी है इसे मैंने पढ़ना सिखाया, इसका मतलब होता है सच दैट. इसका देखिए सबसे पहले इसको पढ़ोगे कैसे, x equal to the set of the set of x, यहाँ पर होगा the set of x such that x is x is an vowels in English alphabet, इस प्रकार से लिखना होगा। उसके बाद आपको स्टेटमेंट यहाँ पर डाल देनी होगी, बस आपका सेट Set Builder Form हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग और भी डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा है, यहाँ पर मैंने आपको जैसे समझाया कि सबसे पहले मैंने फिर से आपको यहाँ पर थोड़ा सा डेमो बता देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर सेट का नाम लिखना है, तो मैंने सेट का नाम लिखा, ठीक है। उसके बाद आपको इक्वल टू का साइन देना है, इक्वल टू का साइन दिया। फिर आपको करली ब्रैकेट्स लगानी है, उसके बाद वेरिएबल्स यूज करना है, तो वेरिएबल्स से मैंने एक्स यूज किया है ना, तो इससे हम पढ़ेंगे। उसके बाद सच दैट एक्स, ठीक है। जिसे हम इसको जब हम लोग पढ़ेंगे, जब इसको रीड कर लेंगे, तो रीड करने का तरीका क्या होगा, तो the set of x such that, ठीक है, the set of x such that x is, उसके बाद जो भी स्टेटमेंट होगी उसको लिख देनी है। तो चलिए हम इसको और हम लोग इसे क्वेश्चंस के माध्यम से, कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कि the set of the set of vowels in English alphabet, ठीक है, ये चीज़ लिखा हुआ है। तो सबसे पहले मैंने आपको सेट का नाम देने के लिए बताया, तो सेट का नाम आपने दे दिया। उसके बाद करली ब्रैकेट्स लगाने के लिए बोला था, करली ब्रैकेट्स लगा दिया। उसके बाद वेरिएबल्स, यहाँ पर वेरिएबल्स यूज किया मैंने एक्स सच दैट. इसे पढ़ने का तरीका क्या होगा कि the set of x such that x is, ठीक है, एक्स इज, उसके बाद statement x is and vowels in English alphabet, है ना। अल्फाबेट को आप लोग पूरा लिखिएगा, यहाँ पर मैंने जगह ज़्यादा नहीं पाई इस कारण से मैंने छोड़ दिया, ठीक है, आप लोग पूरा लिखिएगा, ठीक है, समझ गए।
उसके बाद दो नंबर में लिखा हुआ है कि the even natural number less than ten. इसको करने का तरीका क्या होगा, जैसे मैंने इसे बी मान लिया तो मैंने बी दे दिया, इक्वल टू को साइन दिया, फिर मैंने करली ब्रैकेट्स लगा दी, है ना। तो करली ब्रैकेट्स लगाने के बाद आपको लिखना होगा वेरिएबल्स, तो मैंने वेरिएबल्स लिखा एक्स सच दैट एक्स, ठीक है, एक्स सच दैट एक्स, ठीक है, एक्स इज, ये क्या होगा, आप स्टेटमेंट बतानी होंगी, है ना, एक्स इज एन इवन, ये ये वाला चीज़ even natural number less than ten, ये वाला स्टेटमेंट आपको लिख देनी है, उसके बाद बंद कर देना है, बस ये चीज़ हो गया, समझ में आ गया होगा, है ना। अब उसके बाद जो हमारा अंतिम में सवाल बचता है इसको भी हम कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इसको आपको करने का तरीका बताते हैं, जैसे इसमें मैंने सी मान लिया, ठीक है, सेट का नाम है ना, वो भी कैपिटल लेटर में, इतना समझ के उसके बाद करली ब्रैकेट्स लगा दिया, वेरिएबल्स का यूज करो, यही यूज करो, ठीक है, एक्स सच दैट एक्स, ठीक है। इसे पढ़ने का तरीका भी मैंने बताया कि the set of x such that x is क्या है बोलो, एक्स इज यहाँ पर हो जाए क्या, एक्स इज ए स्कूल, ठीक है, एक्स इज अ स्कूल, बस हो गया, समझ में आ गया। तो ये मैंने कंप्लीट चीज़ें बताई, ठीक है। फिर से एक बार दोबारा बता देता हूँ जो बच्चे अभी तक समझ नहीं पाया। जैसे मैंने इसको बताया क्या, सबसे पहले ए मानो सेट का नाम है ना, उसके ये कैपिटल लेटर में होनी चाहिए, बार बार चिल्ला के बता रहे हैं, करली ब्रैकेट्स लगानी है, वेरिएबल्स की यूज़ करना है, वेरिएबल्स जैसे एक्स सच दैट, यहाँ पर आप वाई भी ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, एक्स सच दैट एक्स, ठीक है, एक्स सच दैट एक्स, इसे मैंने पढ़ने का तरीका बताया, the set of x such that x, ठीक है। तो the set of x such that x is, उसके बाद N vowels in English alphabet, इसको इंक्लूड यहाँ पर कर लेनी है और करली ब्रैकेट बंद कर देनी है, इस प्रकार से बन जाएगा, है ना। तो ये क्लियर होने के बाद हम और कुछ चीज़ें इसे भी हम समझ लेते हैं, ठीक है ना। दोस्तों आपको एक चीज़ बता दें कि आपकी एनसीईआरटी बुक में यहाँ पर कुछ चीज़ें दिया हुआ है। देखिए कुछ सीट को, सॉरी कुछ सीट नहीं, कुछ Sets, ठीक है, इसको रिप्रेजेंट करने के कई तरीके यहाँ पर कुछ तरीके होते हैं, इसको समझ लेंगे, ठीक है, तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो इसके Sets को समझने का तरीका आपको समझा देते हैं, एक एक चीज़ को नोट डाउन कीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताऊंगा, ये सब एनसीईआरटी में दिया हुआ है और इसका कंप्लीट पीडीएफ प्राप्त करने का तरीका भी बताऊंगा, ठीक है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, है ना, आप लोग वहाँ पर भी देख सकते हैं आपके बुक में, ठीक है, है ना। जो आप लोग का बुक ये जो सेशन चला रहे हैं दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए चला रहे हैं, ठीक है, दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप जेई एग्जाम देने की तैयारी सोच, सोच रहे हैं, है ना, या फिर एनडीए जो भी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए समझिए कि जो एन है इसे हम जो है रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पर देखिए इसके statement the set of natural number, ठीक है, नेचुरल नंबर के लिए हम एन से दर्शा देते हैं, ठीक है। उसके बाद आके आगे आता है जेड, इसको देखिए इसको हम किसके लिए यूज करेंगे, ऑल इंटीजर, ठीक है, the set of all integers के लिए हम जेड का यूज करेंगे। उसके बाद क्यू का यूज कहाँ पर करेंगे, the set of all rational number, ठीक है, तो इसके लिए हम क्यू का यूज करेंगे। उसके बाद आर, आर का यूज कहाँ करेंगे, the set of all real number, ठीक है, और रियल नंबर के रियल नंबर के लिए हम लोग आर का यूज करेंगे, है ना। अब हिंदी थोड़ा सा छोड़ दीजिए, अब इंग्लिश में आ जाइए भाई, है ना, क्योंकि आगे आप लोग इलेवेंथ ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन कोई करेगा, ठीक है। तो इसमें आप लोग का इलेवेंथ ट्वेल्थ जो इंग्लिश अगर कर लोगे मैथ्स तो आप आगे और भी मैथ्स को समझ, समझने में अच्छा लगेगा, ठीक है। अगर हिंदी से बोलोगे तो हिंदी से भी वीडियो बनाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर ये थोड़ा सा आप लोग मिसप्रिंट है, मतलब ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पर लिख-, लिखने का मैं इसको थोड़ा सा मिटा दे रहा हूँ, ठीक है। इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं ताकि आपको और डिटेल में बता सकूँ, ठीक है। इसको थोड़ा सा मिटा दे रहे हैं, ठीक है। ये आप लोग नोट डाउन कर ही लिए होंगे, ठीक है। आप देखिए ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को लिखने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। यहाँ पर जेड प्लस दिया हुआ है, ठीक है, एक मिनट। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, जेड उसके ऊपर में प्लस दिया हुआ है इसके घात में, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि the set of all positive integers के लिए हम जेड प्लस का यूज़ करेंगे, सिंबल का, ये होता है सिंबल, ठीक है। और क्यू प्लस, यहाँ पर और एक टर्म है क्यू प्लस, इसका यूज़ कहाँ पर करेंगे, तो इसका जो यूज़ होगा हमारा, इसका जो यूज़ होगा कहाँ पर होगा, ये जो है सिंबल है, ठीक है, सिंबल है, the set of all positive rational number, है ना। और आर प्लस, और एक तो टर्म आता है आर प्लस, इसका यूज़ कहाँ पर करेंगे, the set of all positive real numbers के लिए इस सिंबल का यूज़ करेंगे। ये एक क्या है, एक प्रकार का बोले तो सिंबल है, ठीक है, सिंबल है एक प्रकार का, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको याद होना चाहिए, कर लीजिए भाई, है ना। अभी से अगर इलेवेंथ की शुरुआत कर रहे हो तो इलेवेंथ बर्बाद नहीं करो। बार बार बोल रहे हैं कि इलेवेंथ बहुत लोगों का बर्बाद हो जाता है, लेकिन बर्बाद आपको नहीं करनी है, है ना। इलेवेंथ में भी बहुत अच्छे तरीके से करना है, अच्छा रिजल्ट करना है, ठीक है। समझ में आया, इतना क्लियर हो गया, कोई डाउट नहीं है। चलिए आप देखिए दोस्तों, आपको एक इम्पोर्टेंट से भी इम्पोर्टेंट चीज़ आपको बताते हैं। यहाँ पर एक सिंबल्स आपको बार बार वन दशमलव वन में यहाँ पर आपको एकदम क्लियरली बता दूं कि एक्सरसाइज वन दशमलव, ठीक है, वन दशमलव, एक मिनट, वन दशमलव, वन दशमलव वन में ये चीज़ें आपको ज़रूर से ज़रूर देखने के लिए मिलेगा। जब अब मैं आपको इसको सॉल्व कराऊंगा ना दोस्तों, अगर आप ये Introduction का पार्ट देखिए, आप ध्यान से सुनिएगा कि जब आपको इसको मैं सॉल्व कराऊंगा, ठीक है, इसको जब मैं आपको सॉल्व कराऊंगा तो आपको कितना आसान लगेगा, आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों, बहुत ही आसान लगने वाला है दोस्तों। अगर आप लोग ये Introduction का पार्ट मेरे साथ देख करके क्लियर कर लेंगे तो आपको दोस्तों मैं गारंटी देता हूँ कोई भी ट्यूशन पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। मैं सिलेबस आप लोगों को समाप्त कराने की कोशिश हमारी रहेगी, ठीक है। आप देखिए हमारा वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो ये हम सिंबल का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये जो है इसमें आता है Belongs to, उसके बाद आता है नॉट Belongs to, ठीक है। तो ये इसका जो सिंबल होगा इस प्रकार से होगा, और जो नॉट Belongs to है इसे हम लोग इस प्रकार से और इस प्रकार से काट देंगे, तो ये नॉट Belongs to हो गया। तो ये जो चीज़ें हैं ये अगर आपको क्लियर है तो बताइए। अभी आपको इसका जब एग्जाम्पल अभी आपको बताएंगे तो और भी बेहतरीन ढंग से क्लियर हो जाएगा सर, है ना। जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई हमारे पास सेट है जिसमें आप लोग का इंक्लूड है एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, इतनी संख्या यहाँ पर इंक्लूड है, है ना। तो अब आपको बताना है, जैसे मैं अगर आप लोगों से एक सवाल के रूप में पूछूं तो जैसे मैंने पूछा कि ए में क्या आठ बिलोंग्स कर रहा है या फिर नहीं कर रहा, या फिर मैं सबसे पहले पूछूं तो चार बिलोंग्स कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। और दूसरा सवाल मैं पूछ रहा हूं कि क्या आप लोग बताइए कि जो हमारा ए सेट है इसमें आठ बिलोंग्स कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो देखिए ए सेट है इसमें आप लोगों को चार दिख रहा है, तो जी हाँ सर यहाँ पर तो चार दिख रहा है, है ना। कलर को थोड़ा सा चेंज भी कर लेते हैं तो कोई भी दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो हम कलर को थोड़ा सा चेंज भी कर लेते हैं। तो देखिए जैसे मैंने कलर को थोड़ा सा चेंज किया तो यहाँ पर देखिए चार है, लेकिन अगर आप लोग देखोगे तो ये जो सेट है इसमें चार आपको दिख रहा होगा, जिसमें हम लोग इस प्रकार का सिंबल यूज करेंगे। तो देखिए कितना आसान है मैथ्स, देखिए अगर आपको समझ में आ जाए, आपके खोपड़ी में आ जाए तो कितना आसान है, आप खुद बताइए सर, है ना। मैं बार बार बोलता हूँ, अगर आपको समझ में आया तो कमेंट करो, है ना, ताकि हमें पता चल सके कि हाँ हम जो वीडियो दे रहे हैं तो किसी न किसी विद्यार्थी को लाभ पहुंच रहा है, ठीक है। तो कोई हमारे देखिए अगला एग्जाम्पल में है कि ये बिलोंग्स कर रहा है क्या, ये जो आठ है, क्या ये जो एट है ये एट ए में है, तो आप बोलेंगे तो यहाँ पर तो छः तक है, आठ तो नहीं है। तो आप लोग यहाँ पर इस प्रकार से इस सिंबल का यूज़ करोगे। क्लियर है? कोई डाउट है तो अभी भी बताओ आप लोग, ठीक है। और एग्जाम्पल देते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर सवाल अगर आप लोगों से घुमा करके ये भी पूछा जा सकता है, जैसे सवाल पूछे कि ए में क्या बिलोंग्स कर रहा है, यहाँ पर दो है, क्या दो बिलोंग्स कर रहा है, या फिर क्वेश्चन ये भी पूछेगा कि ए में क्या नौ बिलोंग्स कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है, है ना। तो यहाँ पर आप लोग इस प्रकार का सिंबल यूज करोगे, यहाँ पर इस प्रकार का सिंबल यूज करोगे। यहाँ पर not Belongs to क्यों हुआ, यहाँ पर नौ इंक्लूड नहीं है, यहाँ पर नौ नहीं है। और अगर आप लोग Belongs to का बात करें तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को एक मिनट, यहाँ पर तो दिख रहा है, ये जो दो है दो में दिख रहा है, है ना। तो Belongs to और not Belongs to में I hope कि किसी भी प्रकार का डाउट नहीं होगा। मैंने हमारी तरफ से मैंने कोशिश की है, मैंने कोशिश की है, मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाने का मैंने कोशिश जो है बहुत ही अच्छे तरीके से किया है, ठीक है। तो अब मैं आप थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूँ सेट थ्योरी के बारे में, है ना। तो चलिए हम शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमने जाना कि सेट क्या होता है। तो सेट एक है, मैंने यहाँ पर परिभाषा भी बताया कि a set is a well defined collection of object is called set, ठीक है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट लाइक मतलब जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, हम नंबर्स, लेटर, अल्फाबेट कुछ भी आ सकते हैं, ठीक है। तो जैसे सेट का मैंने जैसे एग्जांपल मैंने आपको दिया कि सेट क्या होता है, जैसे कि एक सप्ताह में सात दिन होता है, ठीक है। एक सप्ताह में कितना दिन होता है, तो सात दिन होता है। ये आपका भी जवाब होगा, मेरा भी जवाब होगा, तो ये सेट होगा। और अदर पर्सन का भी जवाब अगर सात आ जाए तो ये सेट में आएगा, ठीक है। ये सुपरिभाषित संग्रह होगा, एक वेल डिफाइंड कलेक्शन होगा। वहीं अगर बात करें मैथ्स का आपका डिफिकल्ट टॉपिक कौन से है, तो मेरे जैसे मैंने मान लिया, जैसे मैं मुझे ट्रिगोनोमेट्री अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, ट्रिगोनोमेट्री मैंने बताया। अगर आपसे पूछोगे तो आप बोलेंगे सर मुझे तो ये अदर टॉपिक जैसे कॉम्प्लेक्स नंबर वाला चैप्टर आएगा तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता है ना। अगर अदर लोगों से पूछोगे वो बोलेगा कैलकुलस अच्छा नहीं लगता, अगर अदर लोगों से पूछोगे तो वो अलग बताएगा। तो इसमें सभी का जवाब जो है सेम नहीं है, किसी का और तो किसी का और आ रहा है, तो ये जवाब सभी का सेम नहीं आ रहा है, तो ये हमारा नॉट अ सेट हो जाएगा, ठीक है। ये शॉर्ट जो सॉरी शॉर्ट नहीं सेट, ये नॉट अ सेट, ठीक है, ये नॉट ए सेट मतलब ये सेट नहीं है। ये चीज़ मैंने बताया, सबसे पहले बताया सेट क्या होता है, है ना, ये सारी चीज़ें मैंने बताई, ठीक है। तो उसके बाद मैंने चर्चा किया कि जो सेट है इसे हम रिप्रेजेंट करने के लिए दो मेथड काम में लेते हैं, एक है Roster Form जिसे हम लोग टेबुलर फॉर्म भी बोलते हैं, उसके बाद Set Builder Form, इसको भी मैंने बड़ी डिटेल में मैंने आपको बताया है ना जी। और दोस्तों मैंने बताया कि ये जो Sets वाले चैप्टर है इसके NCERT में कुछ सिंबल्स का यूज़ होगा जिसे आपको पता होना चाहिए। ये जो चीज़ें हैं जो, जो कि एन है जिसे हम लोग नेचुरल नंबर बोलेंगे, जेड है उसे हम लोग इंटीजर बोलेंगे, इस प्रकार से जो भी चीज़ें मैंने बताई ये भी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा, ठीक है जी। दोस्तों उसके बाद हमने बात किया कि Sets को कुछ यहाँ पर सिंबल्स आपको मिलेंगे कि एक एक में आता है Belongs to, एक तो आता है नॉट Belongs to. इसको भी मैंने काफ़ी आसान तरीके से आसान भाषा में मैंने आपको समझाने की कोशिश किया है, ठीक है। आसान भाषा में मैंने कम्प्लीटली चीज़ें Introduction का पार्ट को मैंने कवर किया है, ठीक है। सो गाइज ये वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, है ना। Belongs to का सिंबल होता है कुछ इस प्रकार से, नॉट Belongs to का सिंबल होता है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये होता है Belongs to, ये होता है नॉट Belongs to, ठीक है। बिलोंग्स जैसे कि कोई हमारा सेट है जिसमें आपका एलिमेंट है एक दो तीन चार है एलिमेंट, ठीक है। इसमें अगर पूछे कि ए में चार है तो आप बोलेंगे बिलोंग्स कर रहा है तो बिलोंग्स भी इस प्रकार से आएगा। अगर पूछे कि ए में पाँच बिलोंग कर रहा है, नॉट बिलोंग्स कर रहा है, मतलब बिलोंग्स नहीं कर रहा है, तो ये पाँच में इंक्लूड नहीं है, इसमें पाँच है ही नहीं, है ना। तो यहाँ पर इस प्रकार से आएगा, इसमें चार है, देख लीजिए, है ना। इधर आप लोग देखेंगे तो चार आपको देखने को मिलेगा, इस कारण से आपको Belongs to का सिंबल यूज करना है। तो दोस्तों मैंने काफ़ी आसान भाषा में और काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया कि जो सेट है, सेट क्या चीज़ होता है। दोस्तों दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो दोस्तों आपको एक ही बोलेंगे कि रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को लाइक कर देना और एक सुंदर सा कमेंट कर देना एंड शेयर कर देना, यही बोलेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक शानदार वीडियो के साथ NCERT solution के साथ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।